हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी। MAMTA KITCHEN RECIPES में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी के लिए बनाने जा रही हूँ kala gulab jamun recipe. आज हम बहुत ही सॉफ्ट, एकदम हलवाई जैसे बहुत ही टेस्टी काले गुलाब जामुन बनाएंगे। आप देख सकते हैं कितने बेहतरीन बने हैं। गैस पर मैंने एक कढ़ाई ली है, इसमें हम ऐड करेंगे दो कप चीनी। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे वन एंड हाफ कप पानी। जितनी चीनी ली है उसके आधे से थोड़ा सा ज़्यादा हमें पानी लेना है। क्वांटिटी आप इसके अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। गैस की फ्लेम को हम फुल कर लेंगे। फुल फ्लेम पर इस तरह से चलाते हुए चीनी के मेल्ट हो जाने तक पका लेंगे। ये देखिए चीनी एकदम अच्छे से मेल्ट हो गई है, आप देख सकते हैं। फुल फ्लेम पर हमने इसे पकाया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे केसर के रेशे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास हैं तो आप इसे डाल सकते हैं, वरना आप इसे अवॉइड भी कर सकते हैं। केसर का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाएगा गुलाब जामुन में अगर आप डालेंगे तो, या फिर आप इसकी जगह इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं। ये देखिए चीनी के मेल्ट हो जाने के बाद चाशनी को हमने लगभग दो से तीन मिनट तक पका लिया है और ये चाशनी बन करके तैयार हो गई है। मैं आपको इसे चेक करके दिखा देती हूँ। हमें कोई एक या दो तार की चाशनी नहीं बनानी है। इस तरह से चिपचिपी और थोड़ी सी चिकनी चाशनी हमें बनानी है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। यहाँ मैंने एक प्लेट में ढाई सौ ग्राम मावा लिया है। मावा को हमने कद्दूकस कर लिया है। ये मैंने गाय का दूध का मावा लिया है। गाय के दूध से गुलाब जामुन एकदम बढ़िया बनते हैं। अगर आपके पास प्योर गाय का दूध अवेलेबल नहीं है तो आप जो पैकेट में दूध आता है सरस का, अमूल का, वो भी आप ले सकते हैं। साथ ही मैंने इसमें ऐड किया है तीस ग्राम मैदा और बीस ग्राम सूजी ऐड कर लेंगे। दोस्तों मेज़रमेंट को आपको एकदम इसी तरह से लेना है। अगर आप थोड़ा सा भी कम ज़्यादा कर देंगे तो आपके गुलाब जामुन बिल्कुल भी परफेक्ट नहीं बनेंगे। अगर आपको एकदम perfect gulab jamun बनाने हैं तो आपको इसी तरह से मेज़रमेंट लेना है। एक चम्मच पिसी हुई चीनी ऐड कर लेंगे। एक चम्मच हम इसमें अरारोट डाल लेंगे। आप चाहें तो इसकी जगह कॉर्नफ्लोर भी डाल सकते हैं। एक चम्मच अरारोट का मतलब है कि दस ग्राम मैंने अरारोट डाला है इसमें। हाफ टी स्पून हम इसमें इलायची पाउडर ऐड कर लेंगे। यहाँ मैंने इलायची पाउडर को दरदरा कूटा है, एकदम बारीक नहीं पीसा है। इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए हमने इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें इस तरह से थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसका एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। एक साथ में ज़्यादा पानी मत डालिएगा, एकदम थोड़ा-थोड़ा पानी आप इसमें डालते जाइए और इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ये देखिए हमने एक सॉफ्ट डो बना करके तैयार कर लिया है। थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते हुए हमने एक सॉफ्ट डो लगा लिया है। मैं आपको इसे दिखा देती हूँ। इस तरह का सॉफ्ट डो आपको लगा करके तैयार करना है। अब हम इसे दो टुकड़ों में तोड़ लेंगे। दोस्तों अगर आप थोड़ा सख्त डो लगा लेंगे तो आपकी जो बॉल्स बनाएंगे आप उसमें क्रैक्स आ जाएंगे और इससे गुलाब जामुन बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे। ये देखिए डो को हमने इस तरह से लंबा कर लिया है और अब हम इसकी छोटी-छोटी लोइयां तोड़ करके तैयार कर लेंगे। एक साइज़ की लोइयां हमें तोड़नी है। मैं यहाँ मीडियम साइज़ के गुलाब जामुन बना रही हूँ, इसलिए थोड़ी मीडियम साइज़ की लोइयां तोड़ रही हूँ।
हाफ डो की हमने बॉल्स बना करके तैयार कर ली है। अब हम इन gulab jamun को शेप दे देते हैं। मैं यहाँ लंबे टाइप के gulab jamun बना रही हूँ। साइज़ और शेप आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। एक साथ में सभी gulab jamun को शेप मत दीजिएगा, जितने आप एक बार में कढ़ाई में डालें उतने ही gulab jamun को शेप दे दीजिएगा, बाकी के आप बाद में बनाइएगा। ये देखिए, इस तरह से gulab jamun को शेप देकर हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए, मैंने हाफ डो के gulab jamun को शेप दे दी है। एक बार में हम कढ़ाई में इतने ही gulab jamun डालेंगे, इसलिए मैंने एक बार में इतने ही gulab jamun को शेप दी है। दोस्तों, कढ़ाई में मैंने देसी घी लिया है। आप चाहें तो इसकी जगह वनस्पति घी या फिर रिफाइंड ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसमें एक एक करके gulab jamun के पीसेस डालते जाएंगे। दोस्तों, जो घी का टेम्परेचर होना चाहिए वो बिल्कुल भी हाई नहीं होना चाहिए, बिल्कुल लो होना चाहिए। घी को अच्छे से गर्म कर लेने के बाद मैंने गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर दिया है और घी को हल्का सा ठंडा भी कर लिया है। अगर आप हाई टेम्परेचर के घी या तेल में ये gulab jamun डाल लेंगे स्टार्टिंग से ही, तो आपके gulab jamun बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे और कहीं से ज़्यादा सिक जाएंगे, कहीं से कच्चे रह जाएंगे। इसलिए बिल्कुल लो टेम्परेचर के घी में हमने gulab jamun डाले हैं। अब दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि दोस्तों, gulab jamun को कढ़ाई में डालते ही आपको इन gulab jamun को रेस्ट नहीं करने देना है, इन gulab jamun को हिलाते रहना है। आप देख सकते हैं, हमें gulab jamun को डायरेक्ट टच नहीं करना है। इस तरह से आप कढ़ाई को हिला सकते हैं जिससे gulab jamun भी हिलते रहें। ये देखिए, जब gulab jamun की स्किन जो आप देख सकते हैं हल्की सी ब्राउन हो जाए, हल्की गोल्डन ब्राउन हो जाती है, तब आप इन gulab jamun को डायरेक्ट टच कर सकते हैं। चम्मच की सहायता से इस तरह से धीरे धीरे हिलाते हुए इन gulab jamun को लगातार चलाते रहना है। ये देखिए, बिल्कुल लो फ्लेम पर इस तरह से लगातार चलाते हुए हमने इन gulab jamun को बना करके तैयार कर लिया है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है gulab jamun में और एक भी gulab jamun क्रैक नहीं हुआ है और एकदम बढ़िया से बने हैं, एकदम अच्छे से फूल गए हैं। अब हम इन्हें निकाल लेंगे। फ्राई करने के तुरंत बाद हमें इन्हें चाशनी में डाल लेना है और इसे चाशनी में एकदम अच्छे से डिप कर लेना है इस तरह से। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कितने बढ़िया gulab jamun बनकर के तैयार हुए हैं, बिल्कुल भी क्रैक नहीं हुए हैं और एकदम अच्छे से चारों तरफ से सिक गए हैं, एक जैसा कलर आया है gulab jamun में। दोस्तों, अब हम इस सेम प्रोसेस से बाकी के बचे हुए डो के भी gulab jamun बना करके तैयार कर लेंगे। बहुत ही आसान है इस तरह से gulab jamun बनाना और बहुत ही परफेक्ट बनते हैं। तो दोस्तों, कैसे लगी आपको मेरी ये kala gulab jamun की रेसिपी? रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और साथ ही मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। मैं आपको इसे कट करके भी दिखा देती हूँ। अंदर से एकदम सॉफ्ट बने हैं, मार्केट से भी बढ़िया gulab jamun बन करके तैयार हुए हैं। अगर आप इस तरह से एक बार बना करके खा लोगे ना तो आप मार्केट के gulab jamun खाना भूल ही जाओगे। दोस्तों, आप इन gulab jamun का टेक्सचर देख सकते हैं, अंदर तक एकदम अच्छे से पक गए हैं और अंदर तक चाशनी गई है, एकदम रसदार gulab jamun बने हैं।
फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैंने आपको जो जो बातें बताई हैं, अगर आप उन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए इन गुलाब जामुन को बनाएंगे तो आपके गुलाब जामुन बिल्कुल ऐसे ही बढ़िया बनेंगे। और दोस्तों, खास बात तो ये है कि इन गुलाब जामुन को बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। बहुत ही कम समय में और बहुत ही आसानी से गुलाब जामुन बन जाते हैं। अब बिना ज़्यादा देर करते हुए आप इस रेसिपी को ट्राई करिए और मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आप ऐसे ही स्वीट डिशेज़ का मज़ा लेना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक करिएगा, जिससे आपको हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। दोस्तों, आप इन स्वादिष्ट गुलाब जामुन का मज़ा लीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।